Good morning to all of students. जैसा कि सभी जानते हैं, कल हमने जो हमारी बुक साइंस है उसके चैप्टर नंबर नाइन को शुरू कर दिया था और आज हम उसका सेकंड पार्ट देखने जा रहे हैं। छोटा सा वीडियो होगा, ध्यान से देखिएगा और अपने नोट्स बनाइएगा। इसको यूट्यूब से आप जो है चेक कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे व्हाट्सएप पे क्वालिटी बहुत ही बेकार आती है, अच्छी नहीं आती, तो आप यूट्यूब से इस वीडियो को देख लीजिएगा। लिंक मैं आपको व्हाट्सअप कर दूंगा। चलिए, कल हमने फोर्स की डेफिनेशन पढ़ी थी, उसकी यूनिट के बारे में जाना था, डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स को देखा था हमने, डायमेंशनल फॉर्मूला भी देखा था। आज हम बात करेंगे दो स्पेशल फोर्सेस के बारे में। एक होगा बैलेंस्ड फोर्सेस क्या कहते हैं, किसे कहते हैं, और दूसरा होगा अनबैलेंस्ड फोर्सेस किसे कहते हैं। तो छोटा सा वीडियो होगा, जल्दी से कवर करते हैं। What are balanced forces, clear? तो पहले तो मैं डेफिनेशन ही यहाँ से क्लियर कर देता हूँ, फिर हम इसको एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। तो चलिए डेफिनेशन देखते हैं कि इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस, यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा फोर्सेस हो सकते हैं। कंडीशन क्या होनी चाहिए, वो उन दोनों की मैग्नीट्यूड इक्वल होनी चाहिए। जैसे कि ये दोनों पाँच पाँच न्यूटन के होने चाहिए, या फिर दोनों दस दस न्यूटन के होने चाहिए, या दोनों पचास पचास न्यूटन के होने चाहिए। और अपोजिट फोर्सेस डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, अपोजिट होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए दो फोर्स काम कर रहे हैं किसी ऑब्जेक्ट पे, तो एक इस डायरेक्शन में काम करना चाहिए तो दूसरा इस डायरेक्शन में काम करना चाहिए। या आप ये भी कह सकते हैं कि अगर एक फोर्स ऐसे काम कर रहा है किसी ऑब्जेक्ट पे, जैसे मान लीजिए ये कोई ऑब्जेक्ट है, तो एक इस डायरेक्शन में काम करना चाहिए। अगर इस वाले फोर्स की मैग्नीट्यूड पाँच न्यूटन है तो इस वाले फोर्स की मैग्नीट्यूड भी कितनी होनी चाहिए, पाँच न्यूटन होनी चाहिए। ये कंडीशन है बैलेंस्ड फोर्सेस के लिए। क्लियर? तो फिर से रिपीट करते हैं एक बार, इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस, ठीक है, ऐसे फोर्स हैं जिनकी मैग्नीट्यूड इक्वल है और डायरेक्शन अपोजिट है, और जिनकी वजह से क्या ना हो, विच डू नॉट चेंज, जो कि क्या चेंज ना करे, स्टेट ऑफ रेस्ट, यानी कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो उसकी उस करंट स्टेट को वो चेंज ना करें, और मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट, या फिर अगर वो मोशन में है तो उसकी पोजीशन, उसकी जो करंट मोशन है, उसकी जो स्टेट है उसको भी चेंज ना करे, यानी कि मोशन में है तो उसको रोक ना पाए। और शेप साइज ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, और उन दोनों की वजह से उसकी शेप पे भी कोई असर नहीं होना चाहिए, वो चेंज नहीं होनी चाहिए। ऐसे फोर्सेस को हम कहेंगे बैलेंस्ड फोर्सेस। क्लियर?
डेफिनेशन अच्छे से नोट कर लीजिएगा। अब इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल के साथ में। जैसे कि ये पहले हम एक ये छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं कि वुडन टेबल के ऊपर एक कोई बॉक्स रखा हुआ है, ठीक है, और इस बॉक्स के ये जो दो एंड हैं इनको हमने धागे के साथ बांध रखा है और उन धागे के नाम है एक एक्स और एक वाई, और दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में इस वुडन बॉक्स को खींच रहे हैं। और हमने ये माना है कि जो एक्स Point पे जो धागा हमने कनेक्ट किया है उस पे जो फोर्स की मैग्नीट्यूड है और वाई पॉइंट पे जो धागा हमने कनेक्ट किया है, ठीक है, इस बॉक्स के लेफ्ट साइड और राइट साइड में जो हमने धागे कनेक्ट किए हैं उन दोनों पे जो बल लगाया जा रहा है, फोर्स अप्लाई किया जा रहा है, उसकी मैग्नीट्यूड इक्वल है और अपोजिट तो आपको दिखाई दे ही रहा है, दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में है। क्लियर? तो अब मान लीजिए एक्स पॉइंट पे अगर आपने दो न्यूटन का फोर्स लगाया और वाई डायरेक्शन, वाई पॉइंट पे यानी कि लेफ्ट साइड में भी आपने दो न्यूटन का फोर्स लगाया, ठीक है, तो क्या बताइए क्या ये जो वुडन बॉक्स है अपनी जगह से कहीं पे जाएगा, लेफ्ट साइड या राइट साइड किसी साइड जाएगा? नहीं जाएगा, क्योंकि दोनों फोर्स की मैग्नीट्यूड क्या है, बराबर है और डायरेक्शन भी क्या है, अपोजिट है। तो ये दोनों फोर्स क्या कहलाएंगे, बैलेंस्ड फोर्सेस कहलाएंगे। यानी कि बैलेंस्ड फोर्सेस वो फोर्सेस हैं जो किसी ऑब्जेक्ट की करंट स्टेट को चेंज ना करें और उसकी शेप को भी चेंज ना करें। ये एक एग्जाम्पल हुआ। ऐसे ही दूसरा एग्जाम्पल जो कि आप देख सकते हैं हमारे स्कूल के अंदर भी कुछ दिन पहले हुआ था, a game of tug of war, Hindi में बोले तो रस्सा कसी, ठीक है। अगर मान लीजिए इसको पॉइंट को भी हम समझेंगे यहाँ पे अच्छे से कि यहाँ पे जैसे देखिए राइट साइड में कुछ लड़के रस्सी को खींच रहे हैं, लेफ्ट साइड में कुछ लड़के रस्सी को खींच रहे हैं। अगर मान लीजिए राइट साइड में इन चारों ने मिलकर के कितना फोर्स लगाया, पचास न्यूटन फोर्स लगाया, और अगर लेफ्ट साइड में जो रस्सी खींच रहे हैं, ठीक है, इन लड़कों ने भी पचास न्यूटन का फोर्स लगाया, तो देखिए कोई भी आपको डिस्प्लेसमेंट, कोई मूवमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसलिए हम कहेंगे कि राइट साइड में और लेफ्ट साइड में इन दोनों टीम्स ने जो फोर्स लगाया है उस फोर्स की मैग्नीट्यूड इक्वल होगी, डायरेक्शन अपोजिट है, तो हम कहेंगे कि इन दोनों टीम्स के द्वारा जो लगाया गया फोर्स है वो कैसा है, बैलेंस्ड फोर्स है। क्लियर? चलिए, ये बैलेंस्ड फोर्स की कहानी थी। अब हम बात करते हैं अनबैलेंस्ड फोर्स की।
तो डेफिनेशन देखिए कि what is unbalanced force. Unbalanced force क्या है? ये एक ऐसा फोर्स है, ठीक है, ये एक नेट फोर्स आप कह सकते हैं कि इसके अंदर भी दो या दो से ज़्यादा फोर्स जो है आपको देखने को मिलेंगे। और काम कैसे करेंगे, वेयर टू फोर्सेस, यहाँ पे दो लिखा हुआ है, आप दो से ज़्यादा भी ले सकते हैं, एक्टिंग इन अपोजिट डायरेक्शन। जैसे कि अगर मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ, जैसे ये मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, एक फोर्स इस पे ये लग रहा है, अपोजिट में एक ये लग रहा है, ऐसे ही एक फोर्स इस पे ये लग रहा है तो एक फोर्स ये लग रहा है, ऐसे ही आप ये भी ले सकते हैं, एक फोर्स ये लग रहा है तो इसके ठीक अपोजिट ये लेना है, ऐसे ही ये एक फोर्स लग रहा है तो इसके ठीक अपोजिट आपको ऐसे लेना है, ठीक है। ऐसे दो से ज़्यादा आपके फोर्स हो सकते हैं। डायरेक्शन देखिए अपोजिट है, इन दोनों फोर्स की डायरेक्शन देखो तो अपोजिट है, ये दोनों की अपोजिट है, ये दोनों की अपोजिट है, ये दोनों, ऐसे आप इनफाइनाइट नंबर ऑफ फोर्सेस आप ले सकते हैं। चलिए टू फोर्सेस समझने के लिए हमने ले लिया। कैसी है, अपोजिट डायरेक्शन में काम करना चाहिए किसी बॉडी के ऊपर, और are not equal in magnitude. देखिए सबसे बड़ा जो डिफरेंस है बैलेंस्ड फोर्सेस और अनबैलेंस्ड के अंदर, अनबैलेंस्ड के अंदर उन फोर्सेस की मैग्नीट्यूड इक्वल नहीं होनी चाहिए। अगर इक्वल होगी तो आपको मोमेंट नहीं देखने को मिलेगी, अगर इक्वल नहीं होगी तो मोमेंट आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और साइज, मैग्नीट्यूड और साइज में इक्वल नहीं होने चाहिए, ऐसे फोर्स को हम कहेंगे अनबैलेंस्ड फोर्स। और अगर जहाँ पे भी अनबैलेंस्ड फोर्स होगा तो वहाँ पे बॉडी क्या करेगी, अपनी पोजीशन को चेंज करेगी या उसकी शेप साइज चेंज हो जाएगी। यानी कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर अनबैलेंस्ड फोर्स काम करेगा तो आपको बॉडी के अंदर मूवमेंट देखने को मिल सकती है, उसकी शेप साइज के अंदर चेंज देखने को मिल सकता है। चलिए इसके भी हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये कोई प्लेयर है जो कि इस फुटबॉल को किक करने जा रहा है इस डायरेक्शन में। तो बताइए क्या इस पे इस डायरेक्शन में लगाने वाला कोई फोर्स है? अभी तो आप समझेंगे कि इस डायरेक्शन में लगने वाला कोई फोर्स नहीं है, लेकिन कल हम आपको बताएँगे थोड़ा सा इसके बारे में। ऐसे एक फ्रिक्शनल फोर्स, फ्रिक्शन भी काम करता है, लेकिन इस फ्रिक्शन की जो वैल्यू है, जो इस प्लेयर के द्वारा इस डायरेक्शन में जो फोर्स लगाया गया है उससे कहीं ज़्यादा है। यानी कि फ्रिक्शन फोर्स मान लीजिए स्मॉल एफ है तो ये कैपिटल एफ से हम रिप्रेजेंट करेंगे, और ये कैपिटल एफ जो प्लेयर ने इस फुटबॉल के ऊपर लगाया है ये मैग्नीट्यूड में काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से ये बॉल इस डायरेक्शन में मूव कर जाएगी। ठीक है, मान लीजिए कुछ यहाँ आ गई है। ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट पोजीशन चेंज हो गई ना, यहाँ थी फुटबॉल पहले, जैसे ही किक किया कुछ आगे चली जाएगी। ठीक है, तो हमेशा मोमेंट पोजीशन में चेंज, शेप साइज में चेंज आपको देखने को मिलेगा, तो अनबैलेंस्ड फोर्सेस की वजह से आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ये एग्जाम्पल आप ध्यान रखिएगा, दो एग्जाम्पल आप देख सकते हैं और एग्जाम्पल्स आपको नोटबुक में नोट करने हैं। तो अब ये देखिए, ये एक शीशा यानी कि झूले की तरह आपने स्कूल के अंदर, हमारे स्कूल के अंदर भी इस चीज़ को देख रखा है कि अगर मान लीजिए एक साइड हैवियर लोड रख दिया जाए और एक साइड लाइटर लोड रख दिया जाए, ठीक है, तो क्या है देखने को मिलेगा आपको, ये जो तराजू की तरह आप कह सकते हैं उसके अंदर बैलेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। जहाँ पे लोड ज़्यादा होगा उस साइड झुका हुआ ज़्यादा मिलेगा और जहाँ पे लोड कम है वो ऊपर उठा हुआ देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे कंडीशन कुछ ऐसे होती कि ये वाला लोड और लेफ्ट साइड वाला लोड, ठीक है, दोनों लोड बराबर होते, तो आपको कंडीशन कुछ ऐसे देखने को मिलती कि ये जो लाइन है बिल्कुल एक सीधी रेखा में आपको देखने को मिलती, बैलेंस आपको देखने को मिलता। लेकिन ये साइड नीचे की तरफ है, ये साइड ऊपर की तरफ है, तो सिंपल एक ही मतलब है यहाँ पे कि इसकी वजह से जो फोर्स लगा है नीचे की तरफ वो ज़्यादा है और इसकी वजह से जो फोर्स है वो क्या है, कम है। तो ये वाला हिस्सा ऊपर की तरफ जा रहा है और ये वाला हिस्सा नीचे की तरफ जा रहा है, that is due to unbalanced force. ठीक है, तो ये आप लोगों को एग्जाम्पल ध्यान रखने हैं और एक छोटी सी टेबल है, इसको आप ज़रूर बना लीजिएगा, ज़्यादा हम यहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। Thank you very much.